TARGET WITH ALOK के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। मैंने विगत में वीडियो आप लोगों को दिया जो TGT PGT से संबंधित था। उसमें हमने बात किया साहित्य की जो अवधारणा है उस पर हमने एक प्रकाश डाला, संक्षिप्त प्रकाश डाला। आशा करता हूँ कि वह संक्षिप्त प्रकाश आपको समझ में आया होगा। आज हम उसी बात को आगे ले जाते हैं। मैंने पूरे हिंदी साहित्य को चार भागों में विभाजित किया था। जैसा कि आप सभी लोग जानते भी हैं कि हिंदी साहित्य को चार भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है आदिकाल, जिसके बारे में आपको मैंने बताया। दूसरा इसका जो विभाजन है वह भक्तिकाल है। भक्तिकाल, और भक्तिकाल में ही हमने निर्गुण और सगुण की बात कही थी, और पुनः निर्गुण को संत काव्य और सूफी काव्य में, सगुण को राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा में हमने विभाज विभाजित करके इनमें आने वाले कवियों का हमने व्याख्या किया था, यानी उनको मैंने संक्षिप्तीकरण उनका बताया था कौन-कौन से लोग शामिल हैं। आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए, यानी हम इस दो पार दो भाग पर हमने बात किया। आज जो तीसरा भाग है वह है रीतिकाल। रीतिकाल है, और चौथा जो भाग है वह आधुनिक काल होता है। यानी आज इन दोनों भागों पर हम संक्षिप्त प्रकाश आपको डालेंगे और आपको दिखाएँगे कि इसका विभाजन, इसमें कौन-कौन से लोग आते हैं या कुछ प्रमुख रचनाओं के बारे में हम बात करेंगे। ये केवल आपको मेरा यह मंतव्य है कि आपको एक बार पूरा का पूरा दर्शन हो जाए कि क्या है। बाकी हम इसकी व्याख्या अलग से करेंगे और क्रमबद्ध तरीके से एक-एक विस्तृत व्याख्या करते हुए हम चलेंगे। तो आइए चलते हैं, हम आज प्रारंभ करते हैं रीतिकाल को प्रारंभ करते हैं। रीतिकाल आपको पता भी है, रीतिकाल का नामकरण रीतिकाल किसने किया? यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किया। शुक्ल जी ने इसको रीतिकाल कहा।
और इसका विभाजन हुआ। हालाँकि मिश्र बंधुओं ने इसको अलंकृत काल भी कहा, यानी अलग अलग विद्वान अलग अलग नाम से भी इसको पुकारते हैं, लेकिन जब हम नामकरण की प्रक्रिया में आएँगे तो वहाँ हम इसको आपको बताएँगे। यहाँ पर अगर हम रीतिकाल की बात करते हैं तो पहली चीज यानी हमारे मस्तक पर, हमारे मानस पटल पर आना चाहिए कि रीति का अर्थ क्या होता है। रीति क्या होता है ये हमको जानना चाहिए कि रीति क्या है। आप एक सामान्य सा स्टेटमेंट, एक सामान्य सी बातें आप प्रायः सुने होंगे, ऐसा हम अपेक्षा कर सकते हैं। एक आता है, गोस्वामी जी ने लिखा है, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। रघुकुल रीति सदा चली आई, यानी रघुकुल की यह रीति है कि प्राण चले जाएगा। रघु कौन थे? राजा रघु थे, यानी प्रपितामह, राम के प्रपितामह कह सकते हैं आप, या वृद्ध प्रपितामह कहेंगे। रीत तो रघुकुल रीति सदा चली आई, यह रीति चली आ रही है, यानी ये पद्धति चली आ रही है। रीति चली आ रही है मतलब क्या है? यह पद्धति चली आ रही है, पद्धति चली आ रही है, यह एक मत चला जा रहा है, एक मत चला रहा है। रीति जो है यह एक विचारधारा चली आ रही है, एक विचारधारा चली आ रही है। क्या चली आ रही है? अब जो आएगी उसको हम देखेंगे, लेकिन रीति का अर्थ पद्धति हुआ, मत हुआ और विचारधारा हुआ। ऐसा काल रीतिकाल है, ऐसा काल जिसमें एक पद्धतियों पर बात की गई हो, एक मत या एक विचारधारा पर काव्य लिखा गया हो। अगर काव्य लिखा गया है एक ही विचारधारा, एक ही मत को लेकर के, भिन्न विद्वान अलग अलग हैं, भिन्न भिन्न विद्वान हैं, अपने अपने अनुसार लिखेंगे, लेकिन ओवरऑल अगर देखेंगे तो जब एक ही विचारधाराओं से ग्रसित होकर के अगर हम किसी काव्य की रचना करते हैं तो उसे हम रीति कहते हैं, पद्धति कहते हैं। तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा कि यह एक ही पद्धति पर आधारित है, यह रीति हुआ। तो अब ये जब रीति काल हुआ और ये चला कब, कब से कब तक चला, ये जो है चल कब से कब रहा है, तो इसको मैंने आपको बताया भी था कि रीतिकाल जो है यह 1700 से लेकर के 1900 संवत तक चलता है। संवत, ये विक्रमी संवत है।
इसको सन निकालने के लिए माइनस सत्तावन अगर कर देते हैं तो आपको सन निकल जाता है, ईस्वी सन निकल जाता है। मैंने आपको इसके पहले भी बताया था कि आदिकाल का जो प्रारंभ होता है वह रामचंद्र शुक्ल के अनुसार 1050 से होता है। संवत 1050 से लेकर के 1000 1050 से लेकर के 1375 तक यह क्या मानते हैं, आदिकाल है, ठीक है। और 1375 से लेकर ये सब संवत में लिख रहे हैं 1700 तक ये मानते हैं भक्तिकाल है। 1700 से लेकर के 1900 तक ये मानते हैं क्या है, रीतिकाल है। इसी पर हम बात कर रहे हैं, यानी 1700 से 1900 के बीच में जो काव्य रचनाएं हुई हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। अब यहां पर जब आते हैं तो इसको तीन भागों में विभाजित कर दिया गया है, तीन भागों में विभाजित कर दिया गया है। यानी अगर हम देखें तो रीतिकाल को तीन भागों में विभाजित किया गया, रीतिकाल को तीन भागों में विभाजित किया गया। ये जो विभाजन होता है, ये विभाजन रीतिबद्ध होता है। किसमें? रीतिबद्ध में होता है, रीतिबद्ध। इसके बाद किसमें होता है? रीति मुक्त में होता है, रीति मुक्त। और क्या होता है? रीति सिद्ध में होता है। तीसरा जो विभाजन इसका होता है वह रीति सिद्ध में होता है, ठीक है, रीति सिद्ध में होता है। यहां पर आप देखेंगे जब यहां पर तो रीतिबद्ध का मतलब क्या हुआ, रीति मुक्त का क्या मतलब हुआ और रीति सिद्ध का क्या मतलब हुआ। सामान्य तौर पे मैंने कहा संक्षिप्तीकरण पर व्यवस्था हम बात कर रहे हैं, एक सामान्य विचारधारा आपको हम दे रहे हैं। रीतिबद्ध का अर्थ यह होता है ऐसी कविताएं जो एक रीति में, एक विचारधारा में बद्धित हो, लेकिन बद्धित तो हैं, लेकिन इसमें क्या होना चाहिए कि रीतिबद्ध हो। तो रीतिबद्ध में आपको लक्षण होना चाहिए, लक्षण होना चाहिए और क्या होना चाहिए, उदाहरण होना चाहिए। यानी इसके अंतर्गत अगर जो भी कविताएं लिखी जा रही हैं, जो भी रचनाएं की जा रही हैं, उसमें लक्षण और उदाहरण दोनों साथ-साथ चलते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, रीतिबद्ध कहते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम रीति मुक्त हैं तो रीति मुक्त में क्या होगा? यह लक्षण भी न हो, यानी इससे मुक्त हो, और उदाहरण भी न हो, यानी इससे भी मुक्त हो तो उसे हम कहते हैं रीति मुक्त की रचना है। आप जानते भी हैं मुक्त, यानी किसी से यह इन दोनों से क्या हो, मुक्त रचनाएँ हो। लेकिन एक पद्धति पर हो, एक विचारधारा पर हो, लेकिन लक्षण और उदाहरणों से क्या हो, मुक्त हो। ऐसा आप कह सकते हैं। अगर हम रीति सिद्ध की बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि लक्षण तो नहीं मिलते हैं, लेकिन उदाहरण मिलते हैं। यानी लक्षण न दिया जाए, लेकिन उदाहरण दिया जाए तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, यह रीति सिद्ध हो जाएगा। अगर हम एक सामान्य बात करें, जैसे मान लीजिए कि वर्तमान में हम कोरोना को ले लेते हैं, चलिए इसी को उदाहरण थोड़ा सा एक ले लीजिए। कोरोना को अगर हम रीतिबद्ध में रख देते हैं तो कोरोना के कुछ लक्षण भी मिलते हैं, बताया जाता है, और इसके उदाहरण भी मिल जाते हैं। तो यह क्या हो गया, कोरोना काल हो गया। यानी लक्षण भी मिला कुछ ना कुछ, उदाहरण भी मिला, तो कह देते हैं कोरोना है। सिम्टम्स मिला है आपको, हमको मीठा अच्छा नहीं लग रहा है, गुड़ गुड़ की तरह, चीनी चीनी की तरह नहीं लग रहा है, सब कुछ वीरान सा, कमजोरी, थकावट, जो भी इसके लक्षण हो। उदाहरण अन्य लोगों को दे देख ही ले रहे हैं। अगर इसी कोरोना को हम रीति मुक्त में लेकर चले आ जाएँ कि भैया इसको रीति मुक्त में, कोरोना तो रीति मुक्त का है, जैसे इसमें क्या है, बेसिकली कोई लक्षण भी नहीं है, फिक्स लक्षण तो है नहीं, क्या लक्षण है ये खुद है, कोई नहीं जान रहा है, तो लक्षण भी नहीं है और उदाहरण भी नहीं मिल रहा है, वो उदाहरण पता नहीं ऑक्सीजन कम हो रहा है, केवल बना दिया गया है कि हाँ ये है, इनको कोरोना पॉजिटिव है, आजकल पॉजिटिव वो भी नहीं हो रहे हैं, अब तो गवर्नमेंट मान ली है। तो बाकी सभी चीजें उपलब्ध हैं इसको कोरोना को बचाने के लिए, केवल दवा नहीं है, बाकी तो आपको कोरोना से लड़ने के सारे उपाय मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ दवा नहीं है। अजीब विडंबना है यह। चलिए, तो यानी कोई लक्षण भी अगर देखेंगे तो लक्षण भी नहीं दिखाई देगा और कोई उदाहरण भी नहीं दिखाएगा। ये लगेगा सब, बहुत सारे लोग कहते हैं सब झूठा है, सब अफवाह है, कुछ भी नहीं है। और बिंदास होकर घूम रहे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक ऐसा हो सकता है अगर इसी कोरोना को, अब देखिए उदाहरण हम एक ही ले रहे हैं, आपको कोरोना को ले रहे हैं। संजोग ये है कि प्रचार वह कर रहा है कि जो खुद कोरोना पॉजिटिव है, इस समय वही दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, वही प्रचार कर रहा है। तो ये जो है इसी रीति बद्ध में आया तो क्या, यही कोरोना रीति मुक्त में आया तो क्या, मान लेते हैं न लक्षण न उदाहरण। चलिए इसी रीति सिद्ध को देखते हैं। रीति सिद्ध में जब आते हैं, लक्षण तो दिखाई नहीं देता है, ये तो दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन बहुत सारे उदाहरण आपको मिल जाते हैं कि हाँ ये पॉजिटिव है, ऐसा भी आपको दिखाई देने को मिलता है। तो आप ये समझिए, लेकिन ये कुल मिला जुला करके है तो रीत ही, है तो कोरोना ही। अब उदाहरण दें या न दें, लक्षण दें या न दें, नाम तो है तो नाम है। तो इसके अंतर्गत जो कवि आए उसे हम रीतिबद्ध, रीतिमुक्त, रीति सिद्ध के रूप में क्या करते हैं, विभाजित करते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हम इसकी बात करते हैं, हमने बात किया रीतिबद्ध की बात किया, रीतिबद्ध की, तो रीतिबद्ध में किसको देखें हम? केशव को देखेंगे, हम मतिराम को देखेंगे, हम दूल्हा को देखेंगे, हम भिखारी दास को देखेंगे, हम देखेंगे। यानी रीतिबद्ध में हम इन लोगों को देखते हैं। वहीं पर रीति मुक्त में हम आलम को देखते हैं, बोधा को देखते हैं, ठाकुर को देखते हैं, हम इसमें आते हैं, यहां पर देखते हैं, इनकी रचनाओं को भी देखा जाता है। और जब रीति सिद्ध में आते हैं तो यहां हम बिहारी लाल को देखते हैं। तो यह हालांकि अलग-अलग डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार अलग हो जाता है, हर विद्वानों के अनुसार अपना अपना एक उसी में चलता रहता है, रीति मुक्त में या नहीं रीति सिद्ध में, वो विषय है। और उस विषय पर जब हम विस्तृत चर्चा करेंगे तो एक एक करके हम बात करेंगे, इनकी रचनाओं की भी बात करेंगे, इनके लक्षण उदाहरणों पर भी बात करें, सभी हम डिटेल से बात करेंगे। आज जो मैंने प्रारंभ में ही बताया कि मेरा यह पूरा मोटो है, उद्देश्य है कि आप एक बार कम से कम दर्शन तो कर लें, जान तो जाएं, उसके बाद तो हम क्रमबद्ध तरीके से पढ़ ही रहे हैं। तो ये हमारा हुआ क्या, यानी रीति काल हुआ। तो रीति मुक्त के अंतर्गत जो कवि आए, रीति सिद्ध के अंतर्गत जो कवि आए या रीतिबद्ध के अंतर्गत जो लोग आए, उनकी हम बात करेंगे और विस्तृत करेंगे। इसके बाद जो है, यानी 1700 से 1900 1900 के बाद से जो काल प्रारंभ होता है, इस काल को कहा गया आधुनिक काल कहा गया। क्या कहा गया? आधुनिक काल कहा गया। ठीक है, आधुनिक काल। आधुनिक काल को 1900 के बाद से माना जाता है। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार 1900 से उन्नीस सौ चौरासी, लेकिन 1900 के बाद से अब माना जाता है। लेकिन अगर हम इसको अब यहाँ से हम अगर सन में लिख दें तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा संबत के अलावा। यानी हम किसमें क्या करें, हम सन में अगर बात करते हैं तो अच्छा होता है। तो 1900 में सत्तावन घटाएँगे तो 43 आएगा। लेकिन फ़िलहाल जो माना जाता है कि आधुनिक काल में कौन-कौन से शामिल हैं, आधुनिक काल में भारतेंदु युग शामिल है, भारतेंदु युग, ठीक है। इसके बाद क्या है, द्विवेदी युग शामिल है। इसके बाद छायावाद युग है, छायावाद। फिर क्या है, प्रगतिवाद है, प्रगतिवाद। फिर प्रयोगवाद है, प्रयोगवाद, प्रयोगवाद और नई कविता चलती है। और इसके बाद से प्रयोगवाद सी, यहाँ पर यहीं पर आपको प्रगतिशील लेखक आते हैं और फिर प्रपद्यवाद भी चलता है। प्रपद्यवाद यानी इसी को नकेनवाद भी कहते हैं। साठोत्तरी कविता चलती है, साठोत्तरी चलती है और पुनः जो है समकालीन कविता आ जाती है, समकालीन आ जाती है। ये आता है। हम इसको देखेंगे, एक एक करके देखेंगे। तो आज हम संक्षिप्तीकरण पर बात करेंगे। यानी आधुनिक काल को अगर हम देखें तो आधुनिक काल के अंतर्गत तमाम भेद किए गए हैं, इसका विभाजन किया गया है। अब इसमें कौन आते हैं, तो आधुनिक काल में पहला जो काल चलता है वो भारतेंदु युग चलता है, भारतेंदु युग।
ठीक है, भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल या नवजागरण काल भी कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? पुनर्जागरण काल, या कुछ लोग इसको नवजागरण काल भी कहते हैं, नवजागरण काल। ठीक, पुनर्जागरण या नवजागरण काल इसको कहा जाता है। यह अठारह सौ सत्तावन से लेकर 1900 ईस्वी तक इसका कार्यकाल माना जाता है। यहां मैं ईस्वी में लिख रहा हूं, अठारह सौ सत्तावन से लेकर के 1900 तक यह भारतेंदु युग माना जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तो आपको याद होगी, इतना तो ध्यान होगा, यानी वहीं से 1900 तक माना जाता है। अब इसमें कौन-कौन से लोग शामिल हैं, भारतेंदु युग में कौन-कौन से लोग शामिल हैं, और एक आध दो रचनाओं को हम बताते हुए यहां पर चलें। अगर हम भारतेंदु युग की बात करते हैं तो आपको पहले ही आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र दिखाई देते हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र। और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लगभग जो है काव्य ग्रंथ कितने लिखे हैं? सत्तर काव्य ग्रंथ लिखे हैं, लगभग सत्तर काव्य ग्रंथ इन्होंने लिखा है लगभग में, और 175 के करीब में रचनाएं लिखे हैं। रचनाएं होती हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र की, जिसमें आपको पता है, कुछ तो लोगों को पता ही रहता है, जैसे प्रेम माधुरी हुई, प्रेम सरोवर हुआ, प्रेम प्रलाप हुआ, होली हुआ, फूलों का गुलदस्ता हुआ, ये क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र के होते हैं जो लिखते हैं, रचनाएं लिखते हैं। तो यानी भारतेंदु युग में भारतेंदु हरिश्चंद्र आते हैं। इसी में बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन आते हैं। कौन आता है? अब एक एक को अपने जब रफिंग करिएगा तो एक एक को आप नोट करते चले गया। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, बद्री नारायण चौधरी, चौधरी प्रेमघन उपनाम से ये अपनी रचना करते हैं प्रेमघन।
लेकिन यह उर्दू में जो है, उर्दू में अब्र नाम से कविता लिखते हैं, अब्र नाम से कविता लिखते हैं। इन्होंने वर्षा बिंदु और मयंक महिमा जो है इन्होंने लिखा है। क्या लिखा है? वर्षा बिंदु और मयंक महिमा नामक इन्होंने काव्य को लिखा है। इनके भी अपनी प्रसिद्धि है, इनके बारे में भी बात होगा, लेकिन ये भारतेंदु युग के अंतर्गत ही शामिल है, इतना ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करते हैं तो आपको प्रताप नारायण मिश्र आते हैं, और प्रताप नारायण मिश्र जो आपको काव्य लिखते हैं, यानी प्रताप नारायण मिश्र ने प्रेम पुष्पावली और मन की बात इनका प्रसिद्ध होता है प्रताप नारायण मिश्र की, यानी इसी भारतेंदु युग में प्रताप नारायण मिश्र भी, प्रताप नारायण मिश्र भी शामिल होते हैं। प्रताप नारायण, ठीक है, यहां ये भी शामिल होते हैं। अगर हम अन्य की बात करते हैं तो यहीं पर आपको जगमोहन सिंह मिलते हैं, यहीं पर आपको अंबिका दत्त व्यास मिलते हैं, यहीं को यहीं पर नवनीत चतुर्वेदी मिलते हैं, यहीं पर दुर्गा दत्त आपको दुर्गा दत्त मिलते हैं, यहीं पर आपको दिवाकर भट्ट मिलते हैं, और यहीं पर राधा कृष्ण दास भी मिलते हैं, राधा कृष्ण दास भी मिलते हैं। तो राधा कृष्ण दास कौन थे? मैं आज मैंने बताया कि राधा कृष्ण दास, ये राधा कृष्ण दास जो है, चूंकि सबका अभी संभव नहीं है कि हम जो है अभी बता अभी बताएं, बड़ी लंबी वीडियो हो जाएगी और कोई बात नहीं है। जो मेरा मंतव्य है वो थोड़ा सा मैं चाहता हूं कि पूरा दर्शन कराना, उसी की हम बात कर रहे हैं। राधा कृष्ण दास जो हैं यह हरिश्चंद्र के यानी भारतेंदु जी के क्या है, फुफेरे भाई हैं। फुफेरे यानी फुफेरे मतलब फूफा के, फूफा के भाई हैं। और इन्हीं राधा कृष्ण दास को आपको मैंने नागरी प्रचारणी सभा में भी मैं बताऊंगा, जब संस्थाओं को बताऊंगा, मैं फोर्ट विलियम को बताऊंगा, मैं परिमल को बताऊंगा, हिंदी साहित्य सम्मेलन को बताऊंगा, नागरिक प्रचारणी सभा को बताऊंगा, तो वहां पर भी मैं इनका जिक्र करूंगा कि कब स्थापना होती है, अठारह सौ तिरानवे में कब स्थापना होती है, तो संस्थापक कौन कौन से होते हैं। आपको वहीं पर श्याम सुंदर दास से भी अवगत कराऊंगा, वहीं पर आपको शिव कुमार सिंह से भी अवगत कराऊंगा, प्रताप नारायण से भी, प्रेम नारायण से भी अवगत कराऊंगा, प्रेम नारायण मिश्र से भी अवगत कराऊंगा।
तो आपको तमाम लोगों से वहाँ पर हम बात करेंगे। तो अभी क्या है, हम सिर्फ़ भारतेंदु मंडल यानी भारतेंदु युग के मंडल नहीं, भारतेंदु युग के कवियों की यानी हम बात कर रहे हैं। ठीक है, ये रहा हमारा कब तक चला, अठारह सौ सत्तावन से 1900 तक भारतेंदु युग चलता है। और भारतेंदु युग में ही भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल या आपको नवजागरण काल कहते हैं। इतना तो क्लियर हो गया, किसी को कंफ्यूजन तो अब नहीं होगा। अब इसके बाद कौन से आते हैं, इसके बाद आपके द्विवेदी युग आते हैं। द्विवेदी युग, द्विवेदी युग आते हैं। मैंने पहले ही चार्ट आपको बनाया है कि भारतेंदु युग के बाद कौन सा द्विवेदी युग आता है। द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? यानी जागरण सुधार काल। किसने कहा? डॉक्टर नगेंद्र ने। जागरण सुधार काल डॉक्टर नगेंद्र बोलते हैं। तो द्विवेदी युग कब से कब चला? तो द्विवेदी युग जो है आप अठारह सौ सत्तावन से 1900 और 1900 से 1918 ईस्वी तक क्या चलता है? द्विवेदी युग चलता है। इतना तो आपको पता ही होगा। और अगर नाम है द्विवेदी तो आपको जो है इसमें भारतेंदु, इसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी आते हैं। कौन आता है? महावीर प्रसाद द्विवेदी आते हैं। तो अब हम महावीर प्रसाद द्विवेदी यानी मूलतः इन्हीं के नाम कर, इन्हीं के नाम पर ही यह क्या पड़ा, द्विवेदी युग पड़ा। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, यहीं पे हरिऔध जी आते हैं, यहीं पे मैथिली शरण गुप्त आते हैं, यहीं पे गिरधर शर्मा आपको आते हैं, यहीं पे लोचन प्रसाद पांडे आते हैं, तमाम लोग आपको मिलेंगे। <coughs> लेकिन हम इसमें द्विवेदी युग में जागरण यानी डॉक्टर नगेंद्र ने जागरण सुधार काल का, तो द्विवेदी युग में महावीर प्रसाद द्विवेदी काव्य मंजूषा को लेकर के आते हैं। इन इन्हीं का आप सुमन पढ़ेंगे, फेमस इनकी रचनाएँ हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा कोई होता है कि उसकी रचनाएँ उससे महत्वपूर्ण हो जाती हैं और उसी के कारण फेमस हो जाता है। यानी कि आप ये देखेंगे ऐसा होगा, व्यक्ति जो है अपने कर्मों से ज्यादा जाने जाता है, जाना जाता है। कभी-कभी उसके इतने उच्च कर्म हो जाते हैं तो उच्च कर्मों के कारण उसको लोग याद करते हैं।
हम, हो सकता है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध को ना जानते हो या जानते हो, ये तो मैं नहीं कहूँगा कि नहीं जानते हैं, लेकिन इनका एक प्रिय प्रवास लिखते हैं। कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी के लिए समर्पित हो जाते हैं, यानी योग रूढ़ हो जाता है उनका। अगर हम व्याकरण की बात करें तो तो योग तो हुआ, लेकिन एक के लिए ऋण हो गए, एक के लिए समर्पित हो गए, कभी-कभी ऐसा भी होता है। आपको अयोध्या सिंह उपाध्याय यानी हरिऔध जी ने आपको प्रिय प्रवास लिखा। क्या लिखे? प्रिय प्रवास। और क्या लिखते हैं? वैदेही वनवास लिखते हैं। बहुत ही वैदेही वनवास आपको पूछी जाने वाली है और जानना भी चाहिए। प्रिय प्रवास को कृष्ण के बचपन से लेकर मथुरा तक के प्रस्थान का इसमें वर्णन है। किसमें? प्रिय प्रवास में। यहां पे वर्णन करते हैं इसमें प्रिय प्रवास में। ये खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य भी माना जाता है। मैं जब पढ़ाऊंगा तो अभी तो मैं बताते सिर्फ चल रहा हूं, इसके बारे में हम विस्तृत आपसे चर्चा करेंगे। मैं बार-बार इसको स्मरण दिला दे रहा हूं क्योंकि कभी-कभी आप बीच से भी देखने लगते हैं, तो थोड़ा सा धैर्य बना करके अगर इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो कुछ चीजें आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। जो उनकी, उन बच्चों की मैं बात कर रहा हूं, मैं उनको लेकर के चल रहा हूं कि जो मैं मान रहा हूं पहली बार अभी हिंदी रखे हैं और उनको कुछ भी नहीं पता है, जीरो है। जो लोग विद्व हैं, जो लोग पढ़े हैं, उनकी हम बात नहीं कर रहे हैं, वो तो ऑलरेडी इसको सामान्य चीज है और ये जानते हैं, लगभग लोग ये जानते हैं, इसमें कुछ ऐसा नया नहीं है। लेकिन फिर भी मैं उनको ध्यान में, अगर उनको कुछ मिल जाता है तो ये उनकी महती कृपा है कि वो स्वीकार कर लेते हैं। वैदेही वनवास ये लिखते हैं तो प्रिय प्रवास में ये खड़ी बोली का ये माना जाता है कि ये पहला महाकाव्य है और इसमें कृष्ण के बचपन से लेकर के मथुरा प्रस्थान तक का ये बात होती है। वैदेही वनवास, अभी तक राम वनवास आप सुने थे, लेकिन वैदेही पहली बार ऐसा हो रहा है कि हरिऔध जी ने वैदेही वनवास यानी राम जब तिरस्कृत करते हैं, निकालते हैं, या सीता जी स्वयं चली जाती हैं, जैसा भी कह लीजिए, तो उनके वनवास की जो व्यथा है, ये वनवास की बात है, वो यहां पर वैदेही वनवास में लिखते हैं। अलग हट करके अभी तक राम काव्य ही लिखा जा रहा है, लेकिन यहां पर क्या होता है, वैदेही वनवास लिखा जाता है, हरिऔध जी के द्वारा लिखा जाता है। ठीक है, यानी ये आपको थोड़ा बहुत जानना भी चाहिए।
इसी द्विवेदी युग में आपके मैथिली शरण गुप्त भी शामिल होते हैं। मैंने कहा कि कोई कोई ऐसा होता है ना, किसी के लिए समर्पित हो जाता है। मैथिली शरण गुप्त जी को आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है। तुलसी, आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है। और गोस्वामी तुलसीदास को तो आप जानते ही हैं। मैथिली शरण गुप्त ने साकेत लिखा। क्या लिखा? साकेत। साकेत जो है ये पाली भाषा का शब्द है, पाली भाषा का शब्द है और इसका पाली भाषा में अर्थ होता है अयोध्या। अयोध्या इसका अर्थ होता है। मैथिली शरण गुप्त और साकेत, मुझे लगता है कि बचपन से ही अगर मैथिली शरण गुप्त को कोई पढ़ा होगा या जानता होगा कोई, तो साकेत को जरूर जानता होगा कि हाँ ये मैथिली शरण गुप्त का साकेत है। और अगर नहीं जानते हैं तो आज जान लीजिए कौन सा इसी दिक्कत है। पढ़ने की कोई उम्र तो होती नहीं है, जब जागे तभी सवेरा, जब ज्ञान मिला, जहां से मिला, जैसे मिला, जिस रूप में मिला, हम ग्राह्य कर लिए, और ये होना भी चाहिए। तो यहां पर अब जो है हमको कुछ चीजें छोड़ देना चाहिए, विचरण की अवस्था छोड़ दीजिए, अब एकत्रण की अवस्था को ला दीजिए। अभी तक हम विचरित जो हो रहे थे, अब पूरा माइंड फोकस कर दीजिए अपने सिलेबस पर, अपनी पढ़ाई पर। तो कुछ ये जो महान विभूति मैं बता रहा हूं, ये महान विभूति मर तो गए हैं, लेकिन हमको अमर कर जाएंगे, इतना ये जान लीजिए। मरकर भी अमर नाम है इस जीव का जग में, नाम ओ है जो हरिनाम का सुमिरन किया करे। तो इन्हीं को पढ़ करके, इन्हीं की रचनाओं को पढ़ करके, इन्हीं के बारे में पढ़ करके हम एक सम्मानित पद प्राप्त कर सकते हैं, जिसके आप योग्य हैं, योग्य, योग्यता रखते हैं। कोई खैरात में नहीं है, अपने कर्म की बदौलत। तो आप ये देखेंगे इनके कर्म की बदौलत ये साकेत जो है, ये मैथिली शरण गुप्त को, गुप्त जी को ये ऋण हो जाती है इनके लिए साकेत। जयद्रथ बध, जयद्रथ बध अगर हम नाम लेते हैं यहां पर, भारत भारती एक लिखते हैं, और भारत भारती को भारत भारती, भारत भारती पर ही गांधी ने इन्हें गांधी ने इन्हें क्या कहा है? राष्ट्र कवि की संज्ञा दी है, राष्ट्र कवि की उपाधि दी है। किसने? गांधी ने। किस पर? भारत भारती को पढ़ करके। तो द्विवेदी युग का नाम आवे और मैथिली शरण गुप्त नाम है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। आप इसी में गिरधर शर्मा आपको आ जाएँगे, नवरत्न उपाधि इनकी होती है। मातृवंदना ये क्या करते हैं? लिखते हैं। लोचन प्रसाद पांडे आते हैं, प्रवासी प्रवासी लिखते हैं, मेवाड़ गाथा भी यहीं पे लोचन प्रसाद पांडे भी लिखते हैं। यानी ये भी जो है द्विवेदी युग में ही आते हैं। यानी इन द्विवेदी युग के अंतर्गत इन लोगों को हमने थोड़ा सा बहुत प्रकाश डाला और समझा। द्विवेदी युग के बाद मैंने बताया छायावाद युग आता है। छायावाद। और छायावाद का जो काल चलता है, वह 1918 से लेकर के 1936 तक चला। छायावाद। छायावाद को स्वच्छंदतावाद काल भी कहा जाता है, यानी स्वच्छंदतावाद भी कहा जाता है। छायावाद। छायावाद नाम क्यों पड़ा? आप देखिए, एक वृक्ष है और मान लीजिए ये वृक्ष छाया देता है तो छाया इधर भी देगा और छाया इधर भी देगा। देगा? इधर भी आपको कौन से मिलेंगे? द्विवेदी युग मिलेंगे। इधर भी आपको छायावादोत्तर भी मिलेंगे, यानी प्रगतिवाद, प्रयोगवाद के लोग मिलेंगे। तो यह जो भी इसमें कवि आपको मिलेंगे, जो भी इसमें रचनाएँ मिलेंगी, उनकी छाया इधर भी पड़ेगी, इधर भी पड़ेगी। यानी वृक्ष है, बीच में है। चूँकि ऐसा तो है नहीं 1918 से 1936 के बीच में जितना आपने पढ़ा सभी लोग मर गए 18 वर्ष में। हमने 1800 यानी 1900 से लेकर के 1918 के बीच में जितना पढ़ा सभी लोग मर गए। हाँ, कुछ विशेषताएँ होती हैं, कुछ विचारधाराएँ होती हैं, विचारधाराओं के आधार पर एक काल में रख दिया जाता है, लेकिन ऐसा थोड़ी ना है कि वो समाप्त हो गए हैं। तो आपको छायावाद में मिले, मिलते हैं, यानी छायावाद में आपको बृहत्त्रयी के नाम से जानते हैं। छायावाद में कौन? तीन बृहत्त्रयी के नाम से भी जानते हैं, बृहत्त्रयी। और इस बृहत्त्रयी में कौन शामिल होते हैं, कौन कौन से लोग बृहत्त्रयी के अंतर्गत शामिल हैं, इसको भी आपको जानना चाहिए। ये जानने की वस्तु है, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ। यहाँ पर कौन से शामिल हैं? प्रसाद, यानी जयशंकर प्रसाद, ठीक है। और कौन से? सुमित्रानंदन पंत शामिल है। और कौन से शामिल हैं? यहीं पर प्रसाद, पंत और निराला शामिल है। निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, यानी प्रसाद पंत निराला को बृहत्रयी कहते हैं और इन्हीं को ब्रह्मा, ब्रह्मा, विष्णु और महेश भी कहा जाता है। ब्रह्मा, विष्णु, महेश भी कहा जाता है। अगर कभी पूछा जाए तो आप बता सकते हैं। ये बृहत्रयी है। यहीं पर आपको लघुत्रयी भी मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि केवल बृहत्रयी में ही हम बात करेंगे, यहाँ पर आपको लघुत्रयी भी मिलेंगे। तो लघुत्रयी में कौन-कौन से लोग शामिल हैं? ये तो बृहत्रयी आपके हो गए। चलिए लघुत्रयी में देखा जाता है कि लघुत्रयी में कौन से लोग हैं। लघुत्रयी, लघुत्रयी में आपकी महादेवी वर्मा आती है, महादेवी, इसी में रामकुमार वर्मा भी आते हैं और इसी में भगवती चरण वर्मा भी आते हैं, इसी में शामिल होते हैं। यानी किसमें? आपके लघुत्रयी के अंतर्गत क्या होते हैं, ये शामिल होते हैं। अगर हम ये बात करें कि बृहत्त्रयी और जो ये लघुत्रयी है, ठीक है, इनको हटाकर एक कवि चतुष्टय की रचना की गई है। किसकी? कवि चतुष्टय की रचना की गई है, यानी कवि चतुष्टय के बारे में बताया गया है। कवि चतुष्टय, और कवि चतुष्टय के अंतर्गत आपको प्रसाद शामिल ही हैं, यानी जयशंकर प्रसाद शामिल ही हैं, पंत तो शामिल ही हैं, निराला इसमें है ही, और एक को और जोड़ दिया जाता है, वह महादेवी वर्मा को ले लिया जाता है। तो चतुष्टय के अंतर्गत इन चार लोगों को शामिल कर लिया जाता है, चतुष्टय के अंतर्गत, यानी यहाँ शामिल हम करते हैं। मैंने बताया कि अगर हम छायावाद की बात करते हैं और जयशंकर प्रसाद की अगर बात करें तो जयशंकर प्रसाद का नाम ले तो कामायनी का नाम नाम न आवे तो यह बड़ा विडंबना होगा। एक प्रकार से यह समझिए कि यह अच्छा न होगा कि कामायनी का नाम न आवे। यानी कामायनी जो है, यह जयशंकर प्रसाद के लिए क्या हो गई है? रूढ़ हो गई है। यह समझिए। कामायनी में आप पंद्रह सर्ग पाते हैं 1935 के करीब में यह लिखी जाती है। छायावाद <clears throat> ऐसी जयशंकर प्रसाद की आप झरना पाएँगे, आँसू पाएँगे, लहर पाएँगे, उर्वशी पाएँगे, जयशंकर प्रसाद की रचनाएँ काफ़ी मिलती हैं। यहीं पर आपको सुमित्रानंदन पंत जो पाते हैं, ये पंत जी को जो पाते हैं, ये प्रकृति के सुकुमार कवि कहे, भी कहे जाते हैं, यानी ये प्रकृति के सुकुमार कवि भी हैं। यह लोकायतन लिखते हैं, गांधी के जीवन पर आधारित है क्या? लोकायतन है, इसको भी लिखते हैं। यहीं पर आपको निराला भी मिलते हैं, और निराला तो फिर पूछिए मत, निराला तो निराला, मुक्त छंद का प्रवर्तक, मुक्त छंद, मुक्त छंद को रबर छंद भी कहते हैं, रबर छंद भी बहुत सारे लोग कहते हैं, इसको कुछ लोग केचुआ छंद भी कहते हैं, केचुआ छंद, मुक्त छंद को मैं बताऊँगा। जब निराला की बात करें तो आपको अगर हम इनकी सरोज स्मृति की बात करें, राम शक्ति की पूजा की बात करें, वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, वह तोड़ती पत्थर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की अमरकृत कृति, जूही की कली आप जानते हैं, तो निराला यहाँ पर आपको आते हैं, यानी इसके बारे में आपको पता है। महादेवी वर्मा, फिर पूछिए मत क्या बात है, महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा की अगर हम नाम लें तो यामा का नाम आप तुरंत सहसा आ जाएगा, क्योंकि इसी पर जो है यामा पर एक काव्य संकलन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार में महादेवी वर्मा को मिला हुआ है। ये आपको निहार इनका मिल जाएगा, रश्मि मिल जाएगा, इसी में नीरजा मिल जाएगा, सांध्य गीत मिल जाएगा। और इनके अगर हम प्रसिद्ध कुछ रचनाओं की बात करें, यानी प्रसिद्ध पंक्तियों की बात करें, तो आप पढ़ते होंगे मैं नीर भरी दुख की बदली, क्या बात है। हम मुझे लगता है कि ग्रेजुएशन में अगर बच्चा गया होगा महादेवी वर्मा से उसका साबका अगर हुआ होगा तो निश्चित तौर पे वह मैं नीर भरी दुख की बदली और जो तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश, पथ में बिछ जाते बन पराग, जो तुम आ जाते एक बार।
वे मुस्काते फूल नहीं जिनको आता है मुरझाना, वे तारों के दीप नहीं जिनको आता है बुझ जाना। महादेवी वर्मा। तो यहाँ पर हम महादेवी वर्मा को भी देखेंगे, विस्तृत पढ़ेंगे, इनके बारे में जानेंगे कि कैसे फर्रुखाबाद से चल करके इलाहाबाद में आकर के और शादी होते हुए भी अविवाहित ज़िंदगी की तरह यह जी आधुनिक मीरा के नाम से सुशोभित यह जो प्रशस्ति है, इनके बारे में हम लोग पढ़ा जाएगा, अच्छी तरीके से पढ़ा जाएगा। यानी हम कवि चतुष्टय के बारे में भी पढ़ेंगे। इसके बाद हम ये छायावाद ये हो गया। छायावाद के बाद से हम छायावाद उत्तर काल में जाते हैं, जिसको प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता के भी रूप में हम जानते हैं। अगर हम प्रगतिवाद की बात करते हैं तो 1936 में प्रगतिवाद की स्थापना हो जाती है। ये प्रगतिशील लेखक हैं, इनकी स्थापना हो जाती है। प्रगतिवाद को आप यूँ समझिए कि ये प्रगतिवाद मतलब केवल मैं इतना बता रहा हूँ कि प्रगतिवाद का मतलब यानी राजनीति जानते हैं, ये तो नस नस में ऐसा लगा है, भरा हुआ है। राजनीति में जो काम आप साम्यवाद का नाम सुने होंगे, कम्युनिस्ट सुने होंगे या समाजवाद सुने होंगे, वही काम समझिएगा साहित्य में प्रगतिवादी करते हैं। प्रगतिवाद का काम होता है। इसमें आपको केदारनाथ अग्रवाल मिल जाएँगे, वैद्यनाथ मिश्र नागार्जुन मिल जाएँगे, यहीं पर शिवमंगल सिंह सुमन मिल जाएँगे, वासुदेव सिंह त्रिलोचन मिल जाएँगे, यहीं पर आपको मिल जाएँगे। जो 1936 से 1942 तक चलता है। कब से? 1936 से 1942 तक ये क्या चलते हैं? प्रगतिवाद चलते हैं। यहाँ पर आपको मिलते हैं। आपको प्रगतिवाद के बाद यहीं पर प्रयोगवाद या नई कविता भी आपको मिल जाएगी। प्रगतिवाद के बाद प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, यानी प्रगतिवाद के बाद प्रयोगवाद, प्रयोगवाद नई कविता यहीं पर मिल जाएगी। ये तो प्रगतिवाद मैं आपको बता चुका। प्रयोगवाद, प्रयोगवाद या नई कविता यहीं पर आपको मिलेगी। उन्नीस से प्रारंभ होता है। और इसके बाद से अब चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं, इसमें अज्ञेय तार सप्तक को लेकर के आते हैं, अज्ञेय के संपादकत्व में यह होता है, चार तार सप्तक लिखे जाते हैं। उसी में बहुत सारे कवि आपको शामिल होते हैं, इसी में मुक्तिबोध होते हैं, केदारनाथ सिंह आदि इसी में आते हैं, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और नई कविता में आते हैं।
यहीं से एक जो है प्रारंभ होता है, इसके बाद से नकेनवाद स्टार्ट होता है, जिसको प्रपद्यवाद कहते हैं 1956 में। प्रपद्यवाद, प्रपद्यवाद या इसको कहा जाता है नकेनवाद कहा जाता है, ठीक है, नकेनवाद। 1956 के करीब में क्या होती हैं, नकेनवाद आते हैं। तो इस नकेनवाद में आपको नलिन विलोचन शर्मा और केशव कुमार तथा नरेश कुमार शामिल होते हैं। कौन कौन से? आपको नलिन विलोचन शर्मा, नलिन विलोचन शर्मा, यहां पे थोड़ा सा कौन शामिल होते हैं? नलिन विलोचन शर्मा, केशव कुमार, केशव कुमार और नरेश कुमार, नरेश कुमार शामिल होते हैं, ठीक है। तो इसका न के न एक एक पहला वर्ण लिया गया और कहा गया, इसको कहा गया नकेनवाद भी कहा गया। प्रपद्यवाद को क्या कहा गया? नकेनवाद भी कहा गया। तो शामिल होते हैं, इनके बारे में भी पढ़ा जाएगा। 1960 के दशक में उन्नीस से लगभग साठोत्तरी कविता का आगमन हो जाता है, इसको भी पढ़ा जाएगा। इसके बाद से हम समकालीन कविता को पढ़ेंगे। समकालीन कविता में दुष्यंत कुमार को पढ़ेंगे, सुदामा पांडे को पढ़ेंगे, इनको पढ़ा जाएगा। आपको चंद्रकांत देवताले भी यहीं पर आते हैं, यानी समकालीन कविता में आते हैं, इन लोगों को पढ़ा जाएगा। जिसमें दुष्यंत कुमार का आपका बड़ा फेमस एक पंक्ति है, आप लोग जानते होंगे, ये अब कोई गंगा हिमालय से निकलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, अब कोई गंगा हिमालय से निकलनी चाहिए, हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं। ऐसा इन्होंने बड़ा लंबी ये पंक्ति लिखी है, इसके बारे में भी हम जिक्र करेंगे, चर्चा करेंगे। तो यहां ये अब जो है सारे लोग शामिल होते चले जा रहे हैं, यानी ये मैंने आधुनिक काल, यानी अगर आधुनिक काल के बारे में हमने क्या किया, जो साहित्यिक विचारधारा, बहुत सारी विचारधारा भी, टटकी कविता आदि सभी हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। मेरा आज का मोटो, जैसे मैंने पहले बताया, शुरू में ही बताया कि आपको पूरा एक पूरे साहित्य को मैं एक संक्षिप्तीकरण में, जिस प्रकार से यशोदा को मुख में पूरी धारा को, पूरे ब्रह्मांड को दिखा दिए थे, उसी प्रकार से इन दो लेक्चर में हम दिखा दें कि है क्या। इसके बाद तो छोड़ दिए, गद्य साहित्य की विधा छोड़ दीजिए, आत्मकथा छोड़ दीजिए, कहानी छोड़ दीजिए, रिपोर्ताज छोड़ दीजिए, अतः संस्मरण छोड़ दिए, नाटक छोड़ दिए, कहानी, ये सब हम बताएँगे, सारी चीजें होंगी। लेकिन इन साहित्य आधुनिक काल, सॉरी आदिकाल, भक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल, आधुनिक काल में भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, साठोत्तरी कविता, प्रपद्यवाद, नकेनवाद, ये हम आपको बताना चाह रहे थे कि ये आप जान लीजिए क्या है। थोड़ा बहुत एक माइंड में इमेज रहेगा, इमेज रहेगा तो आपको जब मैं क्लास लूँगा तो अब कोई आ जाएगा, मान लीजिए हम कुछ पढ़ा रहे हैं और वहाँ पर कोई स्थापना आ गई, किसी संस्था की स्थापना आ गई, तो हम बताएँगे आधुनिक काल में द्विवेदी युग के हैं, ये छायावाद के युग के हैं, तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि अब छायावाद में कहां जाता है, छायावाद कहां पर है, प्रपद्यवाद क्या है, नकेनवाद क्या है। तो कम से कम इतना इमेज तो बना कि हाँ ये चीजें हैं, एक पढ़े हुए हैं, आसानी हो जाती है। तो ये रहा आज जो है मेरा जो उद्देश्य था वह यह फलीभूत करना कि आप थोड़ा सा ओवरऑल जान जाएँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। इतना जरूर मैं कहना चाहूँगा, हमको कहने की आवश्यकता नहीं है, डिसीजन स्वयं लेकर के जल्द से जल्द आप लग जाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं, उन नंबर पर कॉल करिएगा और अपना एडमिशन सुनिश्चित कराइएगा। बहकने से बढ़िया यह है कि मेरे और आप जो है मेरा वीडियो पड़ा हुआ है उसमें जा करके आप देख लीजिएगा। नहीं अगर मिलता है तो आप टारगेट विद आलोक का ऐप डाउनलोड करिएगा। उस ऐप जब डाउनलोड करेंगे तो आप नीचे जैसे होम बना रहता है नीचे पंक्ति में, वहीं पर स्टोर करके होगा, स्टोर पे क्लिक करेंगे तो आपको तमाम subject IAS, PCS, TGT, PGT सभी दिखाई देंगे। तो आप TGT पे क्लिक करेंगे तो तमाम विषय आपको दिखाएँगे। उसमें हिंदी पर जाइएगा, हिंदी में मेरी टोटल वीडियो अभी तक जो TGT PGT के लिए मैंने आप लोगों को पब्लिक किया है, यानी वो जो है आपको वीडियो दिखाई देगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही और पुनः अगली क्लास में हमारी मुलाकात होगी।
बड़ी साफगोई से, बड़ी शिद्दत से अगर पढ़ेंगे, निश्चित तौर पे आप सफल होंगे और इतनी बड़ी वैकेंसी अब जो है पुनः मिलने वाली नहीं है, पाँच साल तक तो नहीं मिलने वाली है। तो इसमें पूरा अपना एफर्ट लगाइए, सब कुछ तन मन धन सब कुछ झोंक दीजिए, फना हो जाइए, बस इतना कहूँगा, आप इसमें विलीन हो जाइए और एक सीट सुरक्षित करा लीजिए, ठीक है। तो पुनः मुलाकात होती है अगले किसी भी टॉपिक को लेकर के। अब तो मैं कोई भी टॉपिक लेकर के आपको बीच-बीच में आता रहूँगा और बताता रहूँगा, कभी साल पेपर की भी कुछ क्वेश्चन की प्रकृति को लेकर के भी आता रहूँगा कि कुछ क्वेश्चन की प्रकृतियाँ कैसे पूछी जा रही हैं उसको भी लेकर के आऊँगा कभी। तो देखिए बीच में आऊँगा और पुनः आपसे वार्तालाप होगी। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएँ, धन्यवाद, जय हिंद।